ऑनलाइन खेल-खेल में धर्म परिवर्तन का खेल खेलने वाले मास्टरमाइंड शाहनवाज उर्फ बुद्दो को गिरफ्तार कर लिया गया है। काफी दिनों से तलाश कर रही UP Police ने Shahnawaz Khan को Maharashtra के रायगढ़ जिले से गिरफ्तार किया है। high security के बीच शाहनवाज को मुंब्रा पुलिस स्टेशन से ठाणे कोर्ट ले जाया गया, जहां पर कोर्ट ने आरोपी शाहनवाज को 15 दिन की रिमांड पर भेज दिया है। इस मामले में शाहनवाज खान और गाजियाबाद की एक मस्जिद के मौलवी अब्दुल रहमान के खिलाफ अवैध धर्म परिवर्तन निषेध अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। वहीं शाहनवाज को अब Ghaziabad Police सड़क के रास्ते Maharashtra से गाजियाबाद ला सकती है। बता दें, पुलिस ने आरोपी मौलवी अब्दुल रहमान को पहले ही गिरफ्तार कर लिया था। इस online game की आड़ में दो नाबालिग बच्चों का न सिर्फ धर्म परिवर्तन कराया गया, बल्कि उन्हें 5 वक्त का नमाजी भी बना डाला। परिवार वालों को जब पता चला तो उनके पैरों तले जमीन खिसक गई, जिसके बाद उन्होंने थाने में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस की जांच में पता चला कि इन किशोरों के साथ कुछ मुस्लिम लड़के नाम बदलकर online game ऐप पर खेलते थे। गेम हारने पर किशोरों को जिताने के लिए कुरान की आयतें पढ़ाई जाती थीं, जिसके बाद उन्हें जिताकर आयतों पर भरोसा दिलाया जाता था। इसके बाद डिस्कॉर्ड ऐप पर मुस्लिम लड़के यूजर आईडी बनाकर हिंदू लड़कों से चैट किया करते थे। बहला फुसलाकर उन्हें इस्लामी रीति रिवाज अपनाने के लिए स्पीच दिखाते और इस्लाम अपनाने के लिए प्रेरित किया करते थे।